नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल क्रिकेट में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे आरपीएससी सेकंड ग्रेड और फ़र्स्ट ग्रेड के मैथ के कोर्स के बारे में। आप सबको पता होगा कि इस चैनल के ऊपर सत्तर दो हज़ार दस ग्यारह से पहले वाली जो बुक चलती थी, कक्षा ग्यारह के अंदर चार बुक चलती थी और कक्षा बारह के अंदर भी चार बुक चलती थी, जिसमें से जो कंप्लीट आपका स्कूल सिलेबस है वो पूरा कवर हो रहा है ना। जो कुछ टॉपिक अलग हैं वो भी मैं आपको कंप्लीट कराऊँगा। तो सेकंड ग्रेड के अंदर जो आपके अस्सी क्वेश्चन आने हैं वो आपको कंप्लीट मिलेंगे एज इट इज़, एकदम से कंप्लीट पूरा कोर्स इस चैनल के ऊपर मिल जाएगा ना। और फ़र्स्ट ग्रेड के दोस्तों क्वेश्चन आते हैं फिफ्टी फाइव, यहाँ पे आपको पचपन क्वेश्चन का मीटर वो करवाया जाएगा ना, क्योंकि स्कूल वाला जो सिलेबस है उसमें से पचपन क्वेश्चन ही फ़र्स्ट ग्रेड के अंदर आते हैं। अब बात करते हैं कि हमारी जो एक बुक है, Algebra वाली बुक है क्लास ग्यारह की, सत्तर दो हज़ार दस ग्यारह के अंदर जो बुक चलती थी वो, इसमें टॉपिक कौन कौन से हैं वो आप देख लीजिए। इसके अंदर टॉपिक हैं दोस्तों, ये देखिए एक मिनट हम चलते हैं यहाँ पे। हमने समुच्चय है वो पढ़ा है पूरा समुच्चय। इसके अलावा हमने क्या पढ़ा है, एक द्विघात समीकरण है इसके अंदर, एक है दोस्तों द्विघात और एक क्या है, एक है द्विपद प्रमेय। और हमने क्या पढ़ा है, तीन टॉपिक हो गए। एक पढ़ा है हमने क्रमचय संचय, कौन सा, परम्यूटेशन और कॉम्बिनेशन, क्रमचय और संचय। एक पढ़ा है हमने मैथमेटिकल इंडक्शन मतलब गणितीय आगमन सिद्धांत। एक हमने क्या पढ़ा है, तीनों हमने पढ़ी हैं श्रेणियाँ, एपी है, जीपी है और एचपी है। इतनी चीज़ें हमने पढ़ी हैं। एक सॉरी एक और टॉपिक था एस में का इन इक्वेशन है ना, ये टॉपिक है, ये हमने कंप्लीट पढ़े हैं। और पढ़े किस प्रकार हैं, टोटल तेईस वीडियो हैं, पढ़े किस प्रकार है। सबसे पहले हमने मान लीजिए कोई भी आप एक्सरसाइज है वो दो नंबर मान लीजिए, तो हमने पूरी इसकी थ्योरी पढ़ी है कंप्लीट, इसके एग्जाम्पल और जो भी क्वेश्चन मेरे को अच्छा लगा। अब क्योंकि हर एक क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा तो फिर बहुत वीडियो बनेंगे और बहुत ज़्यादा टाइम वो लग जाएगा। आपका कोर्स भी टाइम टू टाइम वो कंप्लीट होना चाहिए। तो एज ए प्रैक्टिस के लिए मैंने आपको कंप्लीट क्वेश्चन वो दे दिए और शाम को पासबुक के आंसर वो डाल दिए। फिर भी अगर जिसके भी डाउट आया है वो मैंने दूर किया है कंप्लीट Algebra बुक में। जिसने भी कोई डाउट है वो पूछा, वो चाहे वीडियो के माध्यम से हो या फिर पर्सनली वीडियो बनाकर उनको मतलब प्रोवाइड कराना हो, कैसे भी करके मैंने उनका हर एक डाउट है वो दूर किया है। कंप्लीट बुक के हर एक तरीका का क्वेश्चन मैंने आपको कराया है। प्लस इसके अलावा जो संजीव पासबुक होती है, अब कंपटीशन एग्जाम में जैसे हम पढ़ते थे तो ये लगता था यार संजीव पासबुक, पासबुक का नाम मैथ के अंदर, लेकिन कंपटीशन एग्जाम में आप जाते हैं तो आपको संजीव पासबुक आपने रीट के अंदर भी देखा होगा। काफ़ी क्वेश्चन जो अन्य महत्वपूर्ण मोस्ट इंपॉर्टेंट अदर क्वेश्चन जो इसके लिखे होते हैं अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न, उसमें आपको एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन भी मिलेंगे। हर चैप्टर के लगभग बीस के आसपास क्वेश्चन आपको मिलेंगे एमसीक्यू टाइप, फिर अब वन लाइनर भी मिलते हैं, फिर निबंधात्मक में हैं। तो टोटल लगभग पचास से ज़्यादा क्वेश्चन आपको हर टॉपिक के मिल जाएंगे। मान लीजिए हमने एपी पढ़ा तो अन्य महत्वपूर्ण जो प्रश्न है वो भी पासबुक के आपको पचास के लगभग प्रश्न वो मिल गए, जिसमें से दस या पंद्रह क्वेश्चन कौन से हैं, एमसीक्यू टाइप है, ठीक है। पंद्रह क्वेश्चन ये हो गए। आपकी बुक में अच्छे खासे एग्जाम्पल दे रखे हैं, अच्छे खासे क्वेश्चन की संख्या भी है। तो हम देखें तो हर एक टॉपिक का लगभग हमारा जो रहा है परसेंटेज एरिया क्वेश्चन का वो सौ के आसपास रहा है। मतलब एपी की सौ परसेंट है, जीपी के सौ परसेंट है, एचपी की सौ परसेंट है, फिर एसमिका के लगभग हमने पचास के समथिंग वो क्वेश्चन किए थे, फिर क्रमचय संचय के लगभग दो सौ के आसपास क्वेश्चन किए थे।
टोटल मिला के हम देखें तो एवरेज रेशियो रहता है हर एक टॉपिक का सौ क्वेश्चन हमारा रहा है। फिर हमने क्या पढ़ा है आपकी बुक के अंदर, मान लीजिए कोई टॉपिक है वो नहीं है, क्योंकि हर एक चीज़ हर बुक में वो कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन जैसे ही हमने मान लीजिए क्रमचय संचय पढ़ा, क्रमचय संचय से संबंधित जो मैंने मतलब वीडियो क्लास ली थी वही मैंने demo class के रूप में यूट्यूब चैनल के ऊपर डाला था। इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक आपको मिल जाएगा, आप देख लेना। तो सबसे पहले हमने क्रमचय आपकी बुक के अनुसार पढ़ लिया। फिर लास्ट में जैसे मान लीजिए लास्ट जो क्लास है उसके अंदर हमने जो अदर एस आर सैनी मान लीजिए या कोई भी रेफरेंस है वो बुक मान लीजिए जो हार्ड लेवल जिसमें आप मानते हैं कि इसी में से क्वेश्चन आते हैं, तो अदर जो कोई कंसेप्ट जो इस बुक में नहीं है वो मैंने लास्ट वीडियो के अंदर शामिल किए हैं। इतनी चीज़ें हमने पूरी Algebra बुक के अंदर की है कवर। लगभग 18 घंटे का मैटर है, शायद 18 या 19 घंटे की रिकॉर्डेड क्लास है, जिसमें मैं नोट्स हैं वो पहले बनाता हूँ। आप समझ सकते हैं नोट्स मैं पहले बनाता हूँ, सिर्फ समझाता हूँ। तो सिर्फ समझाना मतलब आप ये मान लीजिए आपकी जो क्लासरूम की है ना, तो वो तो लगभग तीन गुना टाइम हो गया। तो 18 को आप तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो लगभग 54 प्लस घंटे की क्लास है ये हो गई है। अगर क्लासरूम की बात करूँ, अगर जो अदर टीचर जैसे रिकॉर्डेड, अगर मैं सिर्फ यहाँ पे रिकॉर्डेड बनाऊँ और सिर्फ लिखूँ और फिर आपको समझाऊँ तो उससे लगभग आधा टाइम लगता है। तो रिकॉर्डेड अदर जो कोई भी कोचिंग क्लासेज है उसकी आप 35 घंटे की क्लास है वो मान सकते हैं, क्योंकि मैंने नोट्स पहले बनाए, सिर्फ आपको समझाया है। इतनी चीज़ें हमने की हैं। अलग से एक ग्रुप बना रखा है जिसके अंदर हमने क्वेश्चन है वो डाले हैं। अब अलग एक और चीज़ मैंने क्या किया है, क्योंकि रिक्वेस्ट थी कई जनों की, अब मैं लगभग आपको 500 क्वेश्चन, 500 क्वेश्चन किसके, Algebra बुक के नहीं, कंप्लीट जो आठ बुक हैं, मतलब जो 80 क्वेश्चन आने हैं आपके कंप्लीट सिलेबस के 500 क्वेश्चन एमसीक्यू टाइप, जिसमें जो आए हुए क्वेश्चन प्लस जो आ सकते हैं आपकी बुक के ऐसे क्वेश्चन जो क्वेश्चन है वो उठते हैं। तो जो RBSE जो हम पढ़ रहे हैं वो प्लस NCERT की जो बुक अभी चल रही है, प्लस एस आर सैनी है, या दो दो तीन बुक और हैं, उनमें से मैं आपको ये छांट के अच्छे अच्छे 500 क्वेश्चन वो प्रोवाइड कराऊंगा। अब जिसमें नंबर आता है, मान लीजिए आप Algebra बुक लेते हैं तो इसमें लगभग 50 या 60 क्वेश्चन, मतलब 60 भी हो सकते हैं, 50 भी हो सकते हैं। तो इतने क्वेश्चन का एक पूरा पेपर लगभग 10 दिन बाद, क्योंकि अभी तो आपने पढ़ा है, तो जो रिवीजन करेगा आप, ऐसा तो है नहीं कि आपकी कल एग्जाम और आज आप पूरी Algebra पढ़ेंगे, ऐसा तो नहीं होगा। एग्जाम के लगभग पाँच या दस दिन पहले आप सब कुछ पढ़ लेंगे। तो अभी आप रिवीजन करेंगे अच्छे से तो लगभग दस या पंद्रह दिन के बाद आपको ये पचास या साठ क्वेश्चन है वो मिल जाएंगे पूरे एमसीक्यू टाइप। फिर हम उसको कभी टाइम मिलेगा तब उनका मतलब वीडियो सोल्यूशन है वो भी मैं आपको दे दूंगा, लेकिन अभी सिर्फ क्वेश्चन और उसके आंसर आपको मिल जाएंगे, आप खुद निकालना और देखना कि हमको कितना है वो आता है। प्लस जिसने पढ़ा है उसको पता है कि लगभग एट्टी परसेंट, अस्सी परसेंट की मैं गारंटी लेता हूँ दोस्तों, अगर इन बुक में से नहीं क्वेश्चन आए तो फिर किसी मतलब कोई भी अगर कोचिंग क्लासेज आप पढ़ लीजिए, कहीं से भी आप पढ़ लीजिए, आपको क्वेश्चन वो नहीं आएंगे। अस्सी परसेंट मतलब अस्सी क्वेश्चन टोटल आने हैं, जिसका आप अस्सी परसेंट निकालेंगे तो लगभग चौंसठ परसेंट आपको जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसमें से मिल जाएंगे स्कूल वाले सेकंड ग्रेड के अंदर हंड्रेड परसेंट मिल जाएंगे।
अभी Algebra की फ़ीस है वो आप देख सकते हैं, पूरा हमारी बुक है वो हो चुकी है, छः सौ रुपये इसकी फ़ीस है। अब जिसको पूरा कंप्लीट कोर्स लेना है उसके लिए प्राइस है तीन हज़ार पाँच सौ निन्यानवे, एक साथ आप देखकर ले सकते हैं। आपको कहाँ सेंड करना है, कहाँ क्या करना है, वो सब जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, वहाँ पर आपको मिल जाएगी। एक बुक लेकर आप पढ़ सकते हैं, फिर आपको पता लग जाएगा कितनी मेहनत लगती है और किस तरीके से हमने पढ़ा है। उसके बाद आप पूरा कोर्स है वो ज्वाइन कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड है। एक बुक हमारी कंप्लीट हो चुकी है, अब कल न्यू बुक के ऊपर हम एक वीडियो और डाल देंगे जिसमें आपको पता लग जाएगा कि नई बुक कौन सी है और टॉपिक वाइज कितने क्वेश्चन उस बुक में से आने हैं, कौन से साल में कितने क्वेश्चन है वो आए हैं, सब चीज़ें आपको मिल जाएंगे। और इस बुक में से ये जो एक समुच्चय वाला प्रश्न छोड़ के लगभग जो सत्रह क्वेश्चन है वो आपकी बुक में से जिसने ये बुक है वो पढ़ ली है वो सत्रह क्वेश्चन कंप्लीट कर सकता है, है ना। और जिसने पढ़ी है उसको पता भी है, कंप्लीट क्वेश्चन मैंने अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर डालने हैं। और आप खुद भी Rpsc की वेबसाइट के ऊपर आपको पुराने पेपर मिल जाएंगे, डाउनलोड कर लेना, आंसर की डाउनलोड कर लेना और देख लेना कि Algebra अगर आपने पढ़ लिया तो आपसे क्वेश्चन हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। तो मेरी तो यही कहना है आपको कि इतना सारा पढ़ने से अच्छा है जो आप इतना पढ़ रहे हैं उसका बार बार रिवीजन करिए और इसमें से जो क्वेश्चन आ रहा है वो आपका गलत नहीं होना चाहिए। आराम से आपको अस्सी परसेंट क्वेश्चन यहाँ से मिल जाएंगे। हाँ, बीस परसेंट हो सकता है, बीस परसेंट के लिए आपको इतना सारा पढ़ना पड़े, लेकिन सिलेक्शन अस्सी परसेंट में तो टॉपर बन जाएंगे, आपको बीस परसेंट तो आप छोड़ सकते हैं। मैथ के अंदर तो हंड्रेड परसेंट छोड़ सकते हैं ना, बाकी सब्जेक्ट की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैथ के अंदर आप छोड़ सकते हैं आराम से, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा आप सौ परसेंट अटैम्प्ट कर पाएंगे, सौ से ज़्यादा सौ भी बहुत मुश्किल है, लगभग अस्सी से आप मान सकते हैं, अस्सी से नब्बे क्वेश्चन आपसे अटैम्प्ट होते हैं। तो आपके लिए बहुत ज़्यादा पढ़ने की बजाय कम पढ़ें और बार बार पढ़ें, उससे आपका सिलेक्शन है वो ज़्यादा होगा, ठीक है। बाकी आपकी इच्छा, आपको demo class है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जिसको लेना है कोर्स वो हमारे टेलीग्राम चैनल पे विजिट कर सकता है, वहाँ पे आपको पूरी जानकारी वो दे दी जाएगी। मिलते हैं दोस्तों नई वीडियो के साथ, इस वीडियो में इतना ही। Thank you, जय हिंद, जय भारत।